Hello friend, welcome to my YouTube channel let's play with stock market. आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे coal India के बारे में, जो कि पूरी तरह से उड़ान भरने की तैयारी में है और मुझे लगता है कि एक सौ अस्सी रुपये तक के भी टारगेट दिखाने का पूरी तरह से दम रखता है, जो कि उसके पीछे काफ़ी सारे जेन्युइन रीजन है, जो कि मैं आप लोगों के साथ स्टेप बाय स्टेप शेयर करूंगा और आपको भी लगेगा कि डेफिनेटली एक सौ अस्सी तक के टारगेट दिखाने का दम रखता है coal India. लेकिन पोजीशन कौन से लेवल पर बनानी है, कौन से लेवल पर एस एल लगाना है, वो भी जानना जरूरी है। तो फ्रेंड्स वीडियो के साथ बने रहे। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करके इंकरेज करना ना भूले और चैनल पर नया है तो चैनल को अभी ही सब्सक्राइब कर लीजिए। और फ्रेंड्स देखा जाए तो coal India के मैनेजमेंट की ओर से जो रिपोर्ट सबमिट किया था nse और बीएसई को मई मंथ के प्रोडक्शन का, वो काफ़ी शानदार रहा था। ईयर वन ईयर बेसिस पे, क्वार्टर एंड क्वार्टर बेसिस पे and month on month basis पे भी काफ़ी तगड़े प्रोडक्शन रिपोर्ट रहे थे। फिर भी फ्रेंड्स यहाँ पे सिर्फ यही रीजंस नहीं है, और भी काफ़ी सारे रीजंस है जो कि फ्राइडे के दिन क्लोजिंग देखने को मिली, वो वीकली टाइम फ्रेम पे काफ़ी स्ट्रॉन्ग क्लोजिंग नज़र आई है। और भी यहाँ पे मैं आप लोगों का कुछ बातें शेयर करना चाहूँगा, जैसा कि यहाँ पे आप देख सकते हैं। अगर मैं बात करूँ फरवरी मंथ की, तो तकरीबन एक सौ बत्तीस एक सौ तीस रुपये के आसपास का लो बनाया था फरवरी मंथ में। उसके बाद देखा जाए तो तकरीबन फरवरी मंथ में ही एक सौ छप्पन रुपये के आसपास का हाई बनाया। उसके बाद फ्रेंड्स आप देख सकते हैं तकरीबन एक सौ तीस रुपये के आसपास फिर लुढ़कता हुआ नजर आया अप्रैल मंथ में ही coal India. तो यहाँ पे आप देख सकते हैं, एक बात आपको समझ में आएगी कि coal India बार बार एक सौ तीस के आसपास लुढ़कता हुआ नजर आ रहा है। और फिर यहाँ पे आप देख सकते हैं मई मंथ में ही तकरीबन एक सौ पचपन का फिर हाई लगाया। तो एक सौ पचपन के आसपास आप देख सकते हैं बार बार रिजेक्शन देखने को मिल रहा है, लेकिन इस बार आप देखोगे तो रिजेक्शन नहीं देखने को मिला, कहीं ना कहीं संभलता हुआ नजर आया एक सौ पैंतालीस के आसपास और फिर यहाँ से रिवर्सल कर गया। तो फ्रेंड्स मुझे लगता है कि अब coal India में एक बड़ी तेज़ी दिखाने के लिए coal India रेडी है और ये जो स्ट्रॉन्ग रजिस्टेंस है जहाँ से बार बार रिजेक्शन देखने को मिल रहा था, तो यहाँ पे मुझे लगता है कि एक तगड़ा ब्रेकआउट आने की तैयारी में है। और फिर जैसा मैंने आपको बताया एक सौ अस्सी तक के भी टारगेट नज़र आ सकते हैं। तो इसके ऊपर हम डिटेल में analysis करेंगे चार्ट्स के ऊपर, यहाँ जहाँ पे आपको और अच्छे से समझ में आएगा और आप भी कह सकते हैं कि नहीं डेफिनेटली एक सौ अस्सी तक जाएगा coal India भी। उससे पहले अगर हम बात करें फ्राइडे के दिन के कारोबार की, तो जैसा कि आप देख सकते हैं nse की वेबसाइट के ऊपर मैंने coal India को सर्च करके रखा है। तकरीबन चार रुपये की बढ़ोतरी के साथ क्लोजिंग देखने को मिली। प्रीवियस क्लोजिंग हुई एक सौ उनचालीस रुपये पाँच पैसे पे और ओपनिंग देखने को मिली थी एक सौ उनचालीस रुपये पे। ऑलमोस्ट फ्लैट ही ओपनिंग देखने को मिली थी। हाई बनाया एक सौ चौपन रुपये चालीस पैसे का और लो देखने को मिला एक सौ अड़तालीस रुपये बीस पैसे का और फाइनली क्लोजिंग हुई एक सौ तिरपन रुपये दस पैसे पे, यानी ऑलमोस्ट डे हाई के आसपास ही क्लोजिंग नजर आई। और डिलीवर परसेंटेज की बात करूँ तो जो क्वांटिटी ट्रेड हुई थी वो तकरीबन दो करोड़ चौरानवे लाख बाईस हज़ार क्वांटिटी ट्रेड हुई, जिसमें से डिलीवर क्वांटिटी की बात करें तो नब्बे लाख सैंतालीस हज़ार क्वांटिटी डबल क्वांटिटी नजर आ रही है। डबल परसेंटेज निकल के आ रहे हैं वो तीस परसेंट के आसपास के डबल परसेंटेज देखने को मिल रहा है। तो कारोबार का सिचुएशन भी काफ़ी बढ़िया नजर आया था, अच्छी खासी खरीदारी भी देखने को मिली थी। अब चार्ट्स के ऊपर एनालिसिस करते हैं कि किस तरह के मोमेंटम आगे देखने को मिल सकते हैं, कौन से लेवल पे एसएल रखना चाहिए और कौन से लेवल पे खरीदारी का सही लेवल हो सकता है। तो जैसा कि फ्रेंड्स आप देख सकते हैं coal India का चार्ट मैंने वीकली टाइम फ्रेम पे ओपन किया हुआ है और यहाँ पे कुछ लाइनें भी ड्रॉ करके रखी है। सबसे पहले जो चार्ट्स के ऊपर जो स्ट्रक्चर बन रहा है उसको समझना बहुत ही ज़रूरी है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं वीकली टाइम फ्रेम पे आप देखोगे तो काफ़ी टाइम से पिछले एक साल से साइडवेज मोमेंटम देखने को मिल रही थी, पूरी तरह से रेंज बाउंड मोमेंटम दिखा रहा था coal India, जो कि आप रेंज देखोगे तो काफ़ी ज़्यादा है, 130 से 150 के आसपास की रेंज है, यानी 20 पैसे के अंदर मोमेंटम देखने को मिल रहा था पिछले एक साल से। आप देख सकते हैं फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं कंटिन्यूसली गिरावट हो रही थी और फिर कहीं ना कहीं एक, एक लेवल पे आके रुका और कहीं ना कहीं संभलने की कोशिश कर रहा है। और जैसा मैंने आपको बताया वीकली टाइम फ्रेम पे एक बढ़िया क्लोजिंग भी यहाँ पे हमें देखने को मिल रही है। और जैसा कि फ्रेंड्स आप देख सकते हैं बार बार 150 के आसपास हमें रिजेक्शन देखने को मिल रहा था। आप देख सकते हैं ये लाइन को आप देखिए, जैसा कि यहाँ पे आप देख सकते हैं 150 पे रिजेक्शन देखने को मिला, 150 पे, फिर 145 के आसपास रिजेक्शन हुआ, फिर 150 पे यहाँ पे आप देख सकते हैं क्लोजिंग तो ऊपर की तरफ दे दी लेकिन सस्टेन नहीं हो पाया और फिर यहाँ पे गिरावट हुई और फिर 130 के आसपास लुढ़कता हुआ नजर आया, जो कि काफ़ी स्ट्रॉन्ग सपोर्ट लेवल है 130 के आसपास का आप देख सकते हैं। जब भी coal India 130 के आसपास फिर इन फ्यूचर आता है फ्रेंड्स तो यहाँ पे आपको फिर पोजीशन बनानी चाहिए, ये मेरी राय रहेगी। लेकिन अब जिस तरह से यहाँ पे सिचुएशन बनी है चार्ट्स के ऊपर और वीकली टाइम फ्रेम पे अच्छी खासी क्लोजिंग भी नज़र आ रही है फ्रेंड्स, तो आप यहाँ पे पोजीशन बना ही सकते हैं डेफिनेटली। आपका जो एसएल रहेगा वो 143 का आपका एसएल रहेगा, 143 के एसएल के साथ अपनी पोजीशन को बना सकते हैं coal India में और 180 का टारगेट डेफिनेटली आता हुआ आपको नज़र आएगा फ्रेंड्स, जो कि ये तगड़ा ब्रेकआउट यहाँ पे आता हुआ आपको नज़र आएगा। एक साल का ब्रेकआउट आएगा यहाँ पे फ्रेंड्स और मुझे लगता है कि ब्रेकआउट डेफिनेटली आएगा, मैं कॉन्फिडेंस हूँ। लेकिन यहाँ पे एसएल भी लगाना ज़रूरी है फ्रेंड्स। हो सकता है यहाँ पे बाजार में कोई गिरावट देखने को मिली या तो फिर किस सेक्टर में गिरावट देखने को मिला तो भी यहाँ पे हमें गिरावट देखने को मिल सकता है। अगर बाजार फ्लैट रहे, सेक्टर में भी फ्लैट रहा तो भी मुझे लगता है कि coal India तेज़ी दिखाने में पूरी तरह से दम रखता है। तो यहाँ पे आप एसएल के साथ अपनी प्रॉपर पोजीशन को बना ही सकते हैं। आप चाहे तो करंट प्राइस पे भी मंडे को खरीदारी कर सकते हैं 153 पे, लेकिन एसएल तो आपका ये दस रुपये का रह सकता है 143 का और टारगेट 180 का। तो आप देख सकते हैं आपको इजीली यहाँ पे वन एच टू थ्री का यहाँ पे आपको रिस्क एंड रिवॉर्ड रेशियो मिलेगा, यानी काफ़ी बढ़िया रिस्क एंड रिवॉर्ड रेशियो कह सकते हैं फ्रेंड्स। और जैसा मैंने आपको बताया इन फ्यूचर नीचे की तरफ आता है तो यहाँ पे तो आपको पोजीशन बनानी ही बनानी है। तो फ्रेंड्स वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करके इंकरेज करना बिल्कुल ना भूलें और चैनल पे नए हैं तो चैनल को अभी ही सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलते हैं ऐसे ही एक न्यू वीडियो के साथ, तब तक के लिए thank you again for watching this video.